हेलो व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे Calcutta most senior person technologist जो एक्स आर्मी है, मिस्टर अमोल कुमार राय।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ mister Amal Kumar Roy, ex army person. मैं कलकत्ता का mostly senior experience OT technician हूँ। OT टेक्नीशियन का क्या रोल होता है OT का अंदर, यही बारे में आज आपको बताएंगे। OT एक इम्पोर्टेंट जगह है जहाँ मोस्टली एक OT टेक्नीशियन एक इम्पोर्टेंट पर्सन होता है। जो टेक्निकल चीज़ हैंडलिंग करता है वो OT टेक्नीशियन ही करता है। टेक्निकल पार्ट हैंडलिंग करने से टेक्नीशियन नहीं होता है। OT टेक्नीशियन के लिए कोर्स करना पड़ता है। West Bengal state government faculty under में OT टेक्नीशियन का कोर्स हो रहा है। इसमें दो साल का कोर्स करना पड़ता है, सिक्स मंथ का इंटर्नशिप करता है, तब जाके उनको OT टेक्नीशियन का सर्टिफिकेट एक मिलता है। Army, navy and air force का अंदर भी OT टेक्नीशियन का कोर्स किया जाता है। तीन साल तक कोर्स होता है उनका। OT technician is the most important person in OT. एक OT टेक्नीशियन OT में जैसे घुसेंगे, टेक्निकल पार्ट एंड सर्जरी का पार्ट जो चीज़ है वो पहले देखभाल करेगा। उसके बाद उनका कोई भी चीज़ का कोई गड़बड़ी है कि नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट जो है OT का अंदर उसको देखेगा। वर्क स्टेशन मशीन है OT का अंदर, जो वेंटिलेशन मशीन है, जो वेंटिलेटर है, जो बॉयल्स मशीन है, वो पार्ट को उसके अंदर सब कुछ अटैचमेंट है कि नहीं, लैरिंगोस्कोप, OT का जो लाइट है, OT का जो डायथर्मी है, हर चीज़ कोई खराबी मिलता है उसको संग संग टेक्नीशियन इंचार्ज को, OT इंचार्ज या बायोमेडिकल को इन्फॉर्म करके बोल देना है। तो सर्जरी एंड एनास्थेसिया दोनों टीमों को हेल्प करना। एनास्थेसिया में क्या हेल्प करना है, ये का केस होगा या स्पाइनल का केस होगा या टिभा का केस होगा, उसी चीज़ को पहले वो रेडी करना है। फिर उसके बाद उस OT में पेशेंट लेने से पहले एनास्थेटिक को उनको बताना है, सर हमारा OT रेडी है। पेशेंट घुसते ही उनका BP, pulse oximeter, ECG, leads हर चीज़ लगा के रेडी करके उसको देखना है। जैसे एनास्थेसिया डॉक्टर साहब आएंगे उनको हर चीज़ में अवगत करना है। आपको मोस्टली काम है एनास्थेसिया में। एनास्थेटिक का बिना परमिशन में आप कुछ OT में पेशेंट के लिए कुछ नहीं करना। एनास्थेटिक का हर चीज़ उनका हाथ के सामने, उनका सामने या बॉयल्स के ऊपर रखना है। उनको देखा बोलना है कि सर हमारा लैरिंगोस्कोप ठीक है या तो ट्यूब रेडी है, आप एनास्थेटिक एज पर एडवाइस, अगर एनास्थेटिक आपको बोलेंगे कि आप ड्रग्स रेडी रखो तो आप ड्रग्स रेडी करना है, आपको अपना मर्जी से कभी ड्रग्स में हाथ नहीं लगाना है। फिर आप सर्जरी में जाएंगे, जाके मदद करना है उनको। हर टाइप का सर्जरी में हर एक टाइप का पोजीशन होता है पेशेंट का। जैसे लैप कोली होता है, लैप कोली में आप सर्जन आपको बोलेंगे कब क्या करना है। क्लीन ड्रिपिंग सब करने का बाद सर्जन को camera, light source, gas tube and others जो जो चीज़ आइटम देना है उनको दे के आप हेल्प करना है। सर्जन को पूछना है सर क्या पोजीशन करना है, तो सर्जन आपको बोलेंगे उसी टाइप का पोजीशन करना है। ये किसी केस में जैसे गायनिक केस में आपको लिथोटॉमी पोजीशन करना है, कोई ऑर्थोपेडिक केस में जा रहे हैं, न्यूरो केस में जा रहे हैं, उनका अलग अलग पोजीशन है। ये सब टेक्नीशियन को करना पड़ेगा। जैसे सर्जरी स्टार्ट होगा आप OT का जो लाइट है उनको दिखाना है, वो डायथर्मी अटैच करके देना है, सक्शन अटैच करके देना है, हर चीज़ आपको अटैच करके देना है। तो ड्यूरिंग सर्जरी में आप क्या करेंगे, मॉनिटर देखभाल करेंगे, पेशेंट का जो मॉनिटर चल रहा है मॉनिटरिंग करेंगे, आप फ्लूइड देखेंगे, फ्लूइड को देखभाल करेंगे। किसी किसी सर्जरी में आपको ब्लड का ज़रूरत पड़ता है, एनास्थेटिक बोलेंगे कि इसका ब्लड मंगा लो, ब्लड आएगा, एनास्थेटिक को लेके आप ब्लड का पूरा डिटेल्स चेक कर लेंगे। एनास्थेटिक को बोल के एनास्थेटिक को सामने रख के आप ब्लड स्टार्ट करना है उनको। ब्लड का ड्यूरेशन टाइम, ब्लड का हर चीज़ आपको पेशेंट फाइल में अवगत करना है उनको। ऑपरेशन ख़त्म होने के बाद, ऑपरेशन से पहले जैसे आपका OT था ऐसे ही आप OT को रेडी करके रखेंगे कि नेक्स्ट ऑपरेशन के लिए। जैसे drugs trolley and Boyle's machine, जो वर्क स्टेशन मशीन को नीट एंड क्लीन करके के नेक्स्ट केस के लिए रेडी करना है। आप में एनास्थेटिक जो एम्पल तोड़ के रखा है, जो सिरिंज पहले पेशेंट को यूज़ हुआ है, वो हर चीज़ आपको सटीक जगह में फेंकना है, डिस्पैच करना है उनको। OT के अंदर सर्कुलेटिंग नर्स का भी काम करना पड़ता है। जैसे मान लीजिए कोई सर्कुलेटिंग नर्स बाहर चला गया, OT का बाहर कोई ज़रूरी काम से चला गया, तो उनकी जगह पर उस टाइम सर्जन मांग आपसे मांगेगा, भैया एक स्विचर दे दो, भैया एक गर्म पानी दे दो, भैया एक ड्रेन दे दो। तो उस टाइम आप कभी ना नहीं करना, वो सर्जन को मदद करना आपका काम है, ठीक है। कभी नहीं भूलना है सब चीज़ को। कि कभी पॉजिटिव केस आता है, पॉजिटिव केस के अंदर H I V positive, hepatitis B, hepatitis C, tuberculosis, lung disease, इसके अलावा भी हर टाइप का स्किन डिजीज़ का केस OT में आता है।
ये सब पेशेंट के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है एनास्थेटिक, सर्जन, स्काल्प नर्स एवं OT टेक्नीशियन। आपका ग्लव्स पहनना खूब ही ज़रूरी है, पॉजिटिव किट पहनना ज़रूरी है। अगर आपको पॉजिटिव किट अवेलेबल नहीं है तो आप शू कवर पहन लीजिए, डबल ग्लव्स पहन लीजिए, वेरन पहन लीजिए एंड नॉर्मल जो गाउन होता है सर्जिकल वो पहन के आप उस केस को अटेंड कीजिएगा। किसी किसी केस जो इमरजेंसी केस आता है, जैसे कि इमरजेंसी एल आता है, इमरजेंसी लेप्रोटॉमी आता है, इमरजेंसी रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट आता है, इमरजेंसी अपेंडिक्स, इमरजेंसी डीएनई, हर टाइप का। इसके अलावा कभी इमरजेंसी और टाइप का इमरजेंसी आता है जिसका सेरोलॉजी टेस्ट हम साथ साथ नहीं मिलता है, मिल सकता है। उसके लिए आपको OT में पेशेंट घुसते ही, OT अटेंड करते ही, पेशेंट को अटेंड करते आप जब ऑपरेशन स्टार्ट होगा उससे पहले आप क्या करेंगे, पॉजिटिव केस का जो किट आता है वो पहन लीजिए। पेशेंट को चैनल करते हो, ब्लड टानते हो, ब्लड स्टार्ट करते हो, एनास्थेटिक बोलता है ड्रग्स लोड कर दो, तो आप ड्रग्स लोड करते टाइम एम्पल तोड़ते हो, उसी आपको सावधानी से देखना है कि वो एम्पल का जो टूटा है वह शीशा वो आपका हाथ में नहीं घुसना चाहिए। जो आप सिरिंज में ड्रग्स लोड करते हो उस सिरिंज का नीडल खुला होना नहीं चाहिए, आ, इसके वजह से आपको या दूसरे को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। उस सिरिंज अगर दूसरे का हाथ में घुस जाएगा या कोई पॉजिटिव केस का सिरिंज होगा या कोई उसका इन्फेक्टेड केस का सिरिंज होगा, तो ये सब चीज़ को आपको बहुत सावधानी से काम करना पड़ेगा। आफ्टर पॉजिटिव केस के केस ख़त्म होने का बाद आपको एनास्थेसिया आइटम जैसे लैरिंगोस्कोप हो गया, मास्क हो गया, मैगल्स हो गया, बूजी हो गया, ये सब चीज़ को आप हॉस्पिटेक या कोई स्ट्रॉन्ग डिसइनफेक्टेड OT लोशन से आप 24 आवर्स उसको रख दीजिएगा। उसके बाद आप उसको ईटीओ में या फिर ऑटोक्लेव में भेज दीजिए। उसके बाद जब ऑटोक्लेव से आएगा वो चीज़ आप दोबारा यूज़ कर सकते हो। OT के अंदर जो पॉजिटिव केस में जो डिस्पोजेबल आइटम हो गया, पेन सर्किट हो गया, क्लोज सर्किट हो गया, कभी आपका ईटी ट्यूब हो गया, ये सब चीज़ आपको तुरंत ही काट के फेंक देना है। ये सब चीज़ दोबारा यूज़ करने के लिए रखना ही नहीं है बिल्कुल। ठीक पार्ट सर्जरी इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ होता है वो स्काल्प नर्स जो होता है वो सब लोशन में लग रख देगा। आफ्टर 24 आवर्स उसको ऑटोक्लेव में भेजेगा। मान लीजिए पाल्स ऑक्सीमीटर, बीपी काप, उसके बाद E T C O two probe, ये हर एक आइटम को आप डिसइनफेक्टेड लोशन से अच्छा तरीके से पोंछ लेना है। उसके बाद स्प्रिट से पोंछ लेना है, उसके बाद उसको रखना है। ट्वेल्व आवर्स के लिए आपको OT को पेस्ट कंट्रोल करवाना है। यार आपको पेस्ट कंट्रोल का उपलब्ध है तो पेस्ट कंट्रोल वाले को बोल दीजिए ये ये OT इन्फेक्टेड है, पेस्ट कंट्रोल होगा, पेस्ट कंट्रोल करवाना है। या तो आप OT को 12 घंटे के लिए फुमिगेशन करके रख के दूसरा दिन 12 घंटे के बाद वो OT को यूज़ करता सकता, ठीक है। तब तक उस OT में कोई केस नहीं लेना चाहिए। OT ऐसे चीज़ है एक जो कोई नहीं बोल सकता किस केस किस टाइम पे आएगा। आप एक OT technician होने का नाते आप ना भी नहीं कर सकते हो जिस उस केस को हम अटेंड नहीं करेंगे। तो इसलिए आप हर इन्फेक्टेड केस अटेंड करते टाइम ग्लव्स पहन लीजिए और अपने आप को प्रोटेक्शन रखिए। आप अपना प्रोटेक्शन रखते हुए पेशेंट को सेवा कीजिए। कभी-कभी आपको बायोमेडिकल का काम कभी करना पड़ता है OT में। मान लीजिए आपका सर्जरी चल रहा है तो आपका मॉनिटर ख़राब हो गया, तो मॉनिटर का प्लग चला गया, मॉनिटर का लाइन चला गया, मॉनिटर नहीं चल रहा है, कोई आपको E T C O two नहीं आ रहा, तो आप क्या करेंगे उस टाइम? आप तो बायोमेडिकल को फ़ोन करके सब सर्जन को नहीं बोल सकता ना, एनास्थेटिक को नहीं बोल, सर आप ट्यूब मत बनाओ अभी, बायोमेडिकल आएगा तब करेंगे ये केस, नहीं बोल सकता, कभी नहीं बोल सकता। आपको जितना होता है, जितना आता है, जितना करना है उसी टाइम आप उसको ठीक करना है। अगर आपसे नहीं हो रहा है, आप कोई सीनियर टेक्नीशियन को बुला लीजिए तुरंत आपका OT में कि दादा आइए ये मशीन थोड़ा चल नहीं रहा, दादा आइए वेंटिलेटर देखिए थोड़ा चल नहीं रहा है, इसको ठीक कर दीजिए। तो इसी तरीके से हमको बायोमेडिकल का कभी काम करना पड़ता है। टेक्नीशियन एक, एक टीम वर्क होता है। आप ये मत सोचिए कि ये टेक, एक टेक्नीशियन से हर चीज़ नहीं होता है, एक टेक्नीशियन हर चीज़ नहीं जानता है। कभी-कभी हमारे पास स्टूडेंट आता है, फ्रेशर्स आता है, नया नया टेक्नीशियन आता है, वो हर काम नहीं जानता है। तो आप उनको भी कभी नेगलेक्ट नहीं करना, उनको अपना भाई समझ के, अपना दोस्त समझ के उनको काम दिखाना है, काम सिखाना है, उनसे काम लेना है, उनसे काम करवाना है। ये है आपका जिम्मेदारी अगर आप सीनियर टेक्नीशियन हो तो। अगर आप जूनियर टेक्नीशियन हो तो आपको कभी मन में, मन के अंदर ईगो नहीं आना चाहिए कि हम क्यों पूछेंगे उसको, हम तो टेक्नीशियन का कोर्स करके आया, ढाई साल टेक्नीशियन हमारे पास सर्टिफिकेट है। ये गलत फहमी है। ये हम एक सीनियर थर्टी सेवन इयर्स का टेक्नीशियन, हम एक फ्रेशर्स को भी पूछते हैं भैया ये कैसे होता है, थोड़ा दिखाओ। हमेशा एक टीम वर्क की तरफ मिलजुल के काम करना है। आपसे जो नहीं आता है आपको किसी से पूछने को कोई द्विधा नहीं करेंगे। आप हमेशा पूछ के काम लेना है, काम सीखना है, काम करना है। ये नहीं है कि आपकी वजह से OT में प्रॉब्लम हो, कभी नहीं होने नहीं देना।
सब OT टेक्नीशियन को मेरा प्यार भरा भालोबासा देता हूँ। सबको मैं आशीर्वाद करता हूँ, सब अच्छा से काम करे, सब मिलजुल के काम करे। कभी आपकी वजह से, किसी भी टेक्नीशियन की वजह से OT का बदनामी ना हो, किसी टेक्नीशियन का बदनामी ना हो, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। आप सब मिलजुल के एक टीम वर्क की तरफ काम करें। जिस जगह पे आप काम करें आप सुखी रहें, भला रहे, ठीक ठाक रहे। नमस्ते।